प्यार के कुछ रिश्ते बेहद कमज़ोर डोर से बंधे होते हैं, जिसमें छोटा सा भी खिंचाव आने पर वह तुरंत टूट जाते हैं। प्यार में लोग जहां सब कुछ लुटाने के लिए तैयार रहते हैं, वहीं कुछ ऐसे भी हैं जो थोड़ा सा भी शक होने पर इस खूबसूरत रिश्ते को ताड़-ताड़ करने में कोई कसर नहीं छोड़ते। ताज़ा उदाहरण Mumbai में देखने को मिला है, जहां प्यार के रिश्ते में शक का शिकार होने के चक्कर में एक शख्स ने खुद की जान ले ली है। घटना Mumbai के नागपुर इलाके की है, जहां एक युवक ने सिर्फ इसलिए आत्महत्या कर ली क्योंकि उसकी girlfriend सोशल मीडिया पर लड़कों को फॉलो कर रही थी। इस घटना की जानकारी नागपुर पुलिस ने दी है। मृतक लड़के की पहचान रोहन सिंह कपूर के तौर पर हुई है, जिसकी उम्र 22 साल की थी। रोहन नागपुर के रामनगर इलाके का रहने वाला है। सीताबुल्डी थाने के एक अधिकारी ने मामले की जानकारी देते हुए बताया कि रामनगर निवासी रोहन सिंह कपूर ने सोमवार रात रामदास पेठ इलाके के एक दुर्गा पूजा पंडाल में जहरीली दवा खा ली। उसने ऐसा इसलिए किया क्योंकि रोहन की girlfriend सोशल नेटवर्किंग प्लेटफॉर्म पर कुछ लड़कों को फॉलो कर रही थी, जो मृतक को पसंद नहीं आ रहा था। पुलिस ने यह भी बताया कि girlfriend से विवाद के अलावा रोहन अपने ऊपर कर्ज होने की वजह से भी डिप्रेशन में था। पुलिस ने कहा कि जहरीली दवा खाने के बाद रोहन ने पंडाल में एक व्यक्ति से अपने बड़े भाई वीरपाल सिंह कपूर को फोन करने और अपनी स्थिति के बारे में बताने के लिए भी कहा था, जिसके बाद वीरपाल सिंह कपूर तुरंत मौके पर पहुंचा और रोहन को अस्पताल में भर्ती कराया, जहां उसकी मौत हो गई।